पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश श्री अखिलेश यादव जी के बयान पर एक तरह से मैं कहूं कि वह राधे राधे से उनको चिढ़ होती है। मैं कहता हूं ये वही सपा है जिसने पूरे उत्तर प्रदेश को गुंडा राज में परिवर्तित कर दिया, दंगा राज में परिवर्तित कर दिया। अब देश के प्रधानमंत्री जी के बोटी बोटी करने वाले इमरान मसूद, जो कांग्रेस के नेता के रूप में अभी तक जाने जाते थे, समाजवादी पार्टी का हिस्सा बने हैं। अखिलेश यादव जी ने अपनी पार्टी में उनको स्थान देने का काम किया है।
उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya ने समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि अखिलेश यादव को भगवान राम से चिढ़ है, अखिलेश यादव को भगवान कृष्ण से चिढ़ है। तमाम चीज़ों को लेकर के उन्होंने समाजवादी पार्टी के मुखिया के ऊपर आरोप लगाया है। उन्होंने ये भी साफ कर दिया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो गोली मारने की बात करते थे इमरान मसूद, वो आजकल समाजवादी पार्टी के हिस्सा बनने की कोशिश कर रहे हैं या हिस्सा बन चुके हैं। उन्होंने बताया इसकी जानकारी तो मुझे नहीं है, लेकिन ये वही लोग हैं जिनको समाजवादी पार्टी जो गुंडों को, माफियाओं को लगातार संरक्षण देने का काम कर रही है। समाजवादी पार्टी गुंडे और माफियाओं की पार्टी है। तमाम जो है उनके ऊपर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव पर Keshav Prasad Maurya ने आरोप लगाया है। Keshav Prasad Maurya ने साफ कहा है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ेगी और 2022 में पुनः जो है उत्तर प्रदेश की जनता जो है दोबारा उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाने का काम करेगी। क्या कुछ केशव मौर्य ने कहा है, आइए आपको सुनवाते हैं।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश श्री अखिलेश यादव जी के बयान पर एक तरह से मैं कहूं कि वह राधे राधे से उनको चिढ़ होती है, भगवान बांके बिहारी जी से उनको चिढ़ होती है, मथुरा अयोध्या काशी से उनको चिढ़ होती है। और इस प्रकार का बयान कि नोएडा की चर्चा करते हुए धर्म को अंधविश्वास कहना, यह करोड़ों करोड़ आस्थावान लोगों का अपमान करने का काम किया है। मैं उनके इस बयान की आलोचना करता हूं। मैं कहता हूं ये वही सपा है जिसने पूरे उत्तर प्रदेश को गुंडा राज में परिवर्तित कर दिया, दंगा राज में परिवर्तित कर दिया। अब देश के प्रधानमंत्री जी के बोटी बोटी करने वाले इमरान मसूद, जो कांग्रेस के नेता के रूप में अभी तक जाने जाते थे, समाजवादी पार्टी का हिस्सा बने हैं। अखिलेश यादव जी ने अपनी पार्टी में उनको स्थान देने का काम किया है। इससे इनकी मंशा साफ होती है कि यह सारे के सारे लोग सारी मर्यादा को भूल करके गुंडे, अपराधी, माफिया, दंगाई, जो भी इस प्रकार के लोग हैं वो समाजवादी पार्टी की शरण में जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी जनता के आशीर्वाद से, कार्यकर्ताओं के परिश्रम से 2022 के चुनाव में करारा जवाब देगी। फिर 300 से अधिक कमल खिलेगा, भाजपा की सरकार बनेगी। सपा, बसपा, कांग्रेस का सुपड़ा पूरी तरह से।